हेलो फ्रेंड्स, आज मई महीने की 20 तारीख है और इस समय तक गर्मियाँ बहुत बढ़ जाती है और बहुत तेज़ धूप होती है। अगर हम इस समय अपने गुलाब के पौधे पर ध्यान ना दें तो तेज़ धूप और गर्मी की वजह से हमारा गुलाब का पौधा सूखने लग जाता है और इसमें फूल आने बिल्कुल भी बंद हो जाते हैं। कभी-कभी तो पूरा का पूरा हमारा गुलाब का पौधा सूख जाता है। इस समय गुलाब के पौधे को सूखने से बचाने के लिए जो सबसे ज़रूरी काम है वो ये है कि आप अपने गुलाब के पौधे को किसी ऐसी जगह पर शिफ्ट कर दीजिए जहाँ पर इसको तेज़ धूप ना मिले, जहाँ पर दिन की तेज़ धूप से ये बचा रहे। सबसे पहला काम आपको यही करना है। दूसरा जो काम है वो है इसकी मल्चिंग। मल्चिंग यानी कि इसकी जो मिट्टी की ऊपर की सतह है, आप इसको किसी चीज़ से ढक दीजिए। इससे जो इसकी मिट्टी का मॉइस्चर है वो बना रहेगा और एकदम से इसकी मिट्टी सूखेगी नहीं और इसका जो असर है वो हमारे गुलाब के पौधे पर नहीं दिखेगा और हमारा गुलाब का पौधा तेज़ धूप में भी मुरझाएगा नहीं। ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा जो तीसरी चीज़ है वो ये है कि आप इसके ऊपर सुबह शाम पानी का स्प्रे ज़रूर करें। पानी का स्प्रे करने से गुलाब की जो पत्तियां हैं वो सूखती नहीं हैं और तेज़ धूप में और गर्मी में भी ये हरी भरी बनी रहती हैं। तो इसलिए आप सुबह शाम इस पर पानी का स्प्रे ज़रूर करें। अगर आपके पास टाइम की कमी है तो एक बार सुबह में आप इस पर पानी का स्प्रे ज़रूर करें। इससे आपके गुलाब के पौधे की पत्तियां हेल्दी रहेंगी और प्लांट हेल्दी रहेगा, नई नई ब्रांचेस आती रहेंगी और इसकी फ्लावरिंग भी नहीं रुकेगी। इसके अलावा जो चौथी चीज़ है वो ये है इसका फर्टिलाइज़र। हम इसमें क्या फर्टिलाइज़र दें अपने गुलाब के पौधे को, इसके लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत ही बढ़िया Homemade fertilizer शेयर करने जा रही हूँ, जिसको डालने से आपके गुलाब के पौधे की जड़ें जलेंगी नहीं और ये एक बहुत अच्छा Homemade fertilizer है। इसको आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। इसके लिए लिया है मैंने ये केले के छिलके। केले के छिलकों को पहले आप धूप में सुखा लीजिए। केले के छिलके नाइट्रोजन, पोटाशियम और फास्फोरस के नेचुरल सोर्स है, तो ये हमारे पौधे को एक बहुत अच्छा पोषण देते हैं। इसके अलावा जो दूसरी चीज़ मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ वो है हमारे घर की किचन में निकलने वाले फलों और सब्जियों के छिलके, जो कि हम फेंक देते हैं। आपको उन छिलकों को लेना है। इनको इस्तेमाल करने से पहले एक ज़रूरी चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें, वो ये है कि इनको आप केले के छिलके के साथ भिगोने से पहले एक दो दिन के लिए एक छायादार वाली जगह पे रख दीजिए, जिससे कि इसका जो मॉइस्चर है वो सूख जाएगा और आपके पौधे में कोई भी चींटियाँ नहीं लगेंगी, क्योंकि जो फ्रूट्स के छिलके होते हैं उनमें मिठास होती है तो उससे चींटियाँ लग सकती है। यहाँ एक कंटेनर में मैंने पाँच लीटर के आसपास पानी लिया है और ये सारी ही चीज़ों को मैं इसमें भिगो कर छोड़ दूँगी। फ्रेंड्स, आप इनको हल्का ड्राई ज़रूर कर लें, क्योंकि हल्का ड्राई करने से आपके प्लांट में किसी भी तरह की चींटी या फिर फंगस नहीं लगता है।
इसके बाद इसको आप किसी चीज़ से ढककर किसी जगह पर रख दीजिए और कम से कम एक दिन के लिए आप इसको ऐसे ही रख दीजिए। एक दिन बाद आप देखिए ये हमारा फर्टिलाइज़र तैयार हो गया है। जिस पानी में हमने इसको भिगोया था उसका कलर बदल गया है, क्योंकि जितने भी छिलके हमने इस्तेमाल किए थे उन छिलकों ने अपना न्यूट्रिशन इसके पानी में घोल दिया है। तो फ्रेंड्स, अभी ये फर्टिलाइज़र रेडी है। इसको आगे हमें कैसे इस्तेमाल करना है तो इस चीज़ को आप ध्यान से ज़रूर देखें। इसको इस्तेमाल करने के लिए पहले आप इसे पानी में डाइल्यूट ज़रूर करें, क्योंकि मैंने इसे एक दिन भिगोया था तो जितने ही पानी में मैंने इन छिलकों को भिगोया था उतने ही पानी में मैं इसको डाइल्यूट करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, क्योंकि गर्मियों का सीज़न है तो यहाँ पर एक चीज़ को आप ध्यान से ज़रूर सुन लें, वो ये है कि आप जितने दिन इसको भिगो कर रखेंगे उतनी ही मात्रा पानी की आपको बढ़ाते जाना है। अगर आपने इसे दो दिन भिगो कर छोड़ा है तो आपको इसे दो गुने पानी में डाइल्यूट करना है। जितने दिन आप इसको भिगो कर छोड़ेंगे उतने गुने पानी में इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को मिलाकर आपको आपके गुलाब के पौधे में डालना है। इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि जितना ही दिन हम बढ़ाते जाते हैं तो जो हमने लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाया है इसका कंसंट्रेशन बढ़ता चला जाता है, ये उतना ही गाढ़ा होता चला जाता है और उतना ही स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र बनता है। तो उसको उतने गुने पानी में डाइल्यूट करना ज़रूरी होता है। इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि अगर आप इस चीज़ का ध्यान नहीं रखेंगे तो इससे आपके प्लांट की जड़ को नुकसान पहुँच सकता है और फ़ायदा होने की बजाय ये आपके पौधे को नुकसान कर सकता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैं इसको पानी में डाइल्यूट कर रही हूँ और मैंने एक गुना पानी लिया है, क्योंकि मैंने सिर्फ इसको एक दिन भिगो कर छोड़ा था, तो इसलिए मैं एक गुने पानी में इसको डाइल्यूट कर रही हूँ। फ्रेंड्स, गर्मियों का सीज़न है तो इसलिए इसको पानी में डाइल्यूट करना बहुत ज़रूरी होता है। ठंडियों में अगर आप इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते हैं तो आप इसे बिना डाइल्यूट किए भी अपने प्लांट में डाल सकते हैं, क्योंकि उस समय इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है प्लांट की, तो ये किसी भी तरीके का हार्म नहीं करेगा। ये जो छिलके बच गए हैं इसका इस्तेमाल आप दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तो आप इसमें पानी भिगोकर छोड़ दीजिए और दोबारा चार से पाँच दिन बाद आप इस फर्टिलाइज़र को डाइल्यूट करके अपने पौधों में डाल सकते हैं। मैंने पानी भिगोकर छोड़ दिया है। एक और ऑप्शन है आपके पास कि आप इन जो छिलकों को अच्छे से धूप में सुखा लीजिए। यहाँ पर इस चीज़ को आप ध्यान से सुनें कि अच्छे से धूप में सुखा लीजिए और फिर इससे अपने गुलाब के पौधे की मल्चिंग कर दीजिए। पर इसको धूप में सुखाना आप बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि अगर अब आप बिना सुखाए इसको मल्चिंग कर देंगे तो ये आपके गुलाब के पौधे में फंगस क्रिएट कर सकता है। फ्रेंड्स, अभी इस फर्टिलाइज़र को अच्छे से मिलाने के बाद मैं यहाँ आधे मग के आसपास फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में यूज़ करने वाली हूँ। आप उतना ही फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करें जितना कि आपके प्लांट की मिट्टी इसको एब्जॉर्ब कर ले अच्छे से।
तो यहाँ मैंने आधे मग्गे के आसपास पानी लिया है। चलिए इसका इस्तेमाल पौधे में करके मैं आपको दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि आप कोई भी फर्टिलाइज़र अपने गुलाब के पौधे में डालते हैं तो उसको आप इस समय गर्मियों में शाम के टाइम डालें। आप सुबह के टाइम इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि शाम के टाइम आप इसे डालेंगे तो आप इसमें और एक्स्ट्रा पानी ना डालें। इससे आपका जो पौधा है वो ज़्यादा देर तक फर्टिलाइज़र को एब्जॉर्व करेगा और एक्सेस पानी ना होने की वजह से ये बाहर नहीं निकलेगा, तो इससे फर्टिलाइज़र वेस्ट भी नहीं होगा। तो इसलिए आप शाम में डालें और उतना ही लिक्विड फर्टिलाइज़र डालें जितना कि आपके प्लांट की मिट्टी अच्छे से इसको एब्जॉर्व कर ले। फ्रेंड्स, इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल आपको 10 दिन में एक बार अपने गुलाब के पौधे में करना है। अगर आपका गुलाब का पौधा सूख रहा है और उसमें बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आप इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल 10 दिन में एक बार अपने गुलाब के पौधे में करें तो आप देखेंगे कि इसमें बहुत अच्छी ग्रोथ होगी और फ्लावरिंग भी होती रहेगी। इसके अलावा भी कुछ फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, जैसे कि मोगरा, तो मोगरा में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आप हिबिस्कस में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, पोर्टुलाका में आप इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स इस समय आपके पास है, सभी में आप इस लिक्विड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.